आज तुमने क्या क्या किया? वो नखरे करती है। मुझे इस मामले में मत घसीटो। तुमने वहाँ नहीं जाना चाहिए था। मुझे मस्का लगाना बंद करो। गड़े मुर्दे मत उखाड़ो। ये लो तुम्हारे बाकी पैसे। मेरे लिए एक गिलास पानी लाओ। इस बात को दिल पर मत लेना। अपनी उम्र का लिहाज करो। तो ये जो भी सेंटेंस मैंने अभी बोले तो उनको हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? तो वही हम आज के वीडियो में सीखने वाले हैं। Hello everyone, welcome to Knowledge Center 4u. इस वीडियो में हम डेली यूज़ में बोले जाने वाले इंग्लिश के 50 प्लस सेंटेंस सीखने वाले हैं। तो अगर आप भी इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो ये वीडियो आप ही के लिए है। आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो में हम short as well as long sentence को पढ़ेंगे और ये जो भी सेंटेंस हम पढ़ने वाले हैं ये डेली यूज़ में बोले जाने वाले सेंटेंस होंगे। तो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, तो एंड तक इस वीडियो को देखिएगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट सेंटेंस है, मेरे लिए एक ग्लास पानी लाओ। पहले तो आप खुद से कोशिश कीजिएगा कि आप इन सेंटेंस को ट्रांसलेट कर पाओ इंग्लिश में। कमेंट करके इस सेंटेंस को ट्रांसलेट करने की कोशिश कीजिएगा और हम हर सेंटेंस को दो बार रिपीट करेंगे जिससे आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो मेरे लिए एक ग्लास पानी लाओ, इसे इंग्लिश में कहते हैं bring a glass of water for me. Bring a glass of water for me. जैसा मैं कहता हूँ वैसा करो। Do as I say. Do as I say. तुम किससे बात कर रहे हो? Whom are you talking about? Whom are you talking about? क्या तुम्हें अब भी मुझ पर शक है? Are you still suspicious of me? Are you still suspicious of me? ये लो तुम्हारे बाकी पैसे। Here is your rest of the money. Here is your rest of the money. आज तुमने क्या क्या किया? What all did you do today? What all did you do today? मैं ट्रैफिक में फंस गया हूँ। I am stuck in traffic. I am stuck in traffic. वो नखरे करती है। She throws tantrums. नखरे को इंग्लिश में टैंट्रम्स कहा जाता है। तो वो नखरे करती है, इसे कहेंगे she throws tantrums. मुझे इस मामले में मत घसीटो। Don't drag me into it. Don't drag me into it. ये इतना आसान नहीं है जितना तुम सोच रहे हो। It is not as easy as you are thinking. It is not as easy as you are thinking. मैं थोड़ी देर में कॉल करता हूँ। I call you in a while.
I call you in a while. ज़्यादा नौटंकी मत करो। Don't gimmick too much. नौटंकी को english में गिमिक कहा जाता है, तो don't gimmick too much. गड़े मुर्दे मत उखाड़ो। Don't rip up old sores. Don't rip up old sores. मुझे मस्का लगाना बंद करो। Stop buttering me up. Stop buttering me up. बड़ा ही वाहियात सुझाव है। That's a ridiculous suggestion. That's a ridiculous suggestion. तुमने वहाँ नहीं जाना चाहिए था। You shouldn't have gone there. You shouldn't have gone there. अपना गुस्सा मुझ पर मत निकालो। Don't take out your anger on me. Don't take out your anger on me. यह दिलचस्प है। It's fascinating. It's fascinating. दिलचस्प को english में फैसिनेटिंग कहा जाता है, तो आप याद रखते चलिएगा ये सेंटेंस को। बुरा मत मानो, मैं मजाक कर रहा था। Don't get offended, I was kidding. Don't get offended, I was kidding. मजाक कर रहा था को आप ऐसे भी कह सकते हैं, I was joking. ना चाहते हुए भी मुझे ये करना पड़ रहा है। I am having to do this unwilling. I am having to do this unwillingly. ना चाहते हुए मुझे ये करना पड़ रहा है। ना चाहते हुए को english में अनविलिंग बोला जाता है। तुम ज़्यादा भाव खाते हो। You act so pricey. भाव खाने को english में प्राइजी कहा जाता है। बात करने में क्या जाता है? What goes to talk. What goes to talk. इस बात को दिल पे मत लेना। Don't take this matter to heart. Don't take this matter to heart. अपनी उम्र का लिहाज करो। Act your age. Act your age. क्या हक है तुम्हें मुझे डांटने का? What right do you have to scold me? What right do you have to scold me? पढ़ाई कैसी चल रही है? How is your study going on? How is your study going on? क्या गुनगुना रहे हो? What are you humming? What are you humming? जुकाम हो जाएगा। You will catch a cold. You will catch a cold. शर्माओ मत। Don't be shy. Don't be shy. मुझे धमकी मत दो। Don't threaten me.
Don't threaten me. Threaten यानी धमकी देना। तुम बदल गए हो। You have changed. You have changed. जो भी होता है अच्छे के लिए ही होता है। Whatever happened happens for good. Whatever happens happens for good. कैसा लग रहा हूँ मैं? How do I look? How do I look? वो हकलाता है। He stammers. He stammers. मैं थोड़ी देर में आ जाऊँगा। I will come in a while. I will come in a while. चलो आज बाहर खाते हैं। Let's eat out today. Let's eat out today. हम सब तुम्हारे साथ हैं। We are all with you. We are all with you. वहाँ जाना ही क्यों है? Why to go there? Why to go there? क्या मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ? Shall I help you? Shall I help you? तुम दंग रह जाओगे। You are going to be stunned. You are going to be stunned. मैं अब क्या करूँ? What am I going to do now? What am I going to do now? मैं इसे जल्दी से ख़त्म कर लूँगी। I'll just finish it off quickly. I'll just finish it off quickly. क्या तुम मुझे दस मिनट दे सकते हो? Can you give me ten minutes? Can you give me ten minutes? मैं बस फटाफट ख़त्म कर लूँगा। I'll just make it quickly. I'll just make it quickly. मैं खुद संभाल लूँगा। I'll manage myself. I'll manage myself. क्या तुम वो लेकर आ सकते हो? Can you bring it? Can you bring it? क्या बोलूँ? What should I say? What should I say? मुझे लगता है मैंने तुम्हें हल्के में लिया है। I think I have taken you for a granted. I think I have taken you for granted. सब कुछ ख़त्म करना आसान नहीं होता। It's not easy to end everything. It's not easy to end everything. तो ये थे हमारे 50 प्लस डेली यूज़ में बोले जाने वाले sentences. ये जो भी सेंटेंस हमने इस वीडियो में कवर किए वो सभी डेली यूज़ में बोले जाने वाले सेंटेंस थे। डेली लाइफ में आपको ये, ये सेंटेंस बहुत यूज़ होते हैं और इसके साथ हमने कुछ वोकैबलरी भी सीखी, नए वर्ड्स आपको सीखने मिले होंगे। तो I hope आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। और अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
हम ऐसे ही नए नए वीडियोस आपके लिए लाते रहते हैं और आपने पहले के वीडियोस नहीं देखे तो आप पहले के वीडियोस भी देख लीजिएगा। उन वीडियोस में भी हमने डेली यूज़ में बोले जाने वाले इंग्लिश के सेंटेंस को कवर किया था, तो उन वीडियोस की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।